अब हम पढ़ेंगे multiple regression analysis. Multiple regression analysis को पढ़ने से पहले आप लोगों को मैं बोलूँगा कि आप लीनियर रिग्रेशन एनालिसिस की वीडियो देख कर आ जाओ, ठीक है। लीनियर रिग्रेशन एनालिसिस की वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब पर। अगर आप ये नहीं देखोगे और आप multiple regression analysis में जंप करोगे तो आपको हो सकता है multiple regression analysis समझ में ना आए, ठीक है। तो खैर पहले आप ये देख लेना। दूसरी बात स्टार्ट करते हैं कि multiple regression analysis, linear regression analysis में हम लोगों ने पढ़ा था एक्स एंड वाई की रिलेशनशिप। उस एक्स एंड वाई की रिलेशनशिप हमने पढ़ा था कि जो वाई है वो सेल्स है, एक्स जो है वो एडवर्टाइजिंग है। तो अगर एडवर्टाइजिंग को बढ़ाने से या कम करने से हमारी सेल्स पे कोई इम्पैक्ट पड़ रहा है तो हमने उसके रिलेशन को चेक करा था। हमने ये देखा था कि एक्स एंड वाई जो दो कोऑर्डिनेट आपस में इनका रिलेशनशिप कैसा है, इनका रिलेशनशिप किस तरह चल रहा है। तो हमने ये देखा था कि एक्स जो है वो अगर हम एडवर्टाइजिंग को अगर हम बढ़ा रहे हैं या इंक्रीज या डिक्रीज़ कर रहे हैं तो हमारे सेल्स पर कोई इंपैक्ट पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा। तो अगर हम एडवर्टाइजिंग बढ़ा रहे हैं, हमारी सेल्स अगर स्लाइटली इंक्रीज़ भी कर रही है, स्लाइटली डिक्रीज़ भी कर रही है, तो हम कहते थे कि हाँ भाई हमारा रिलेशन है, सही है ना। अगर हमारा रिलेशन हुआ करता था तो हम बोलते थे कि एच नॉट को एक्सेप्ट कर लो। अगर हमारा रिलेशन नहीं हुआ करता था तो हम बोलते थे कि एच नॉट, एच ए को, सॉरी, अगर हमारा रिलेशनशिप हुआ करता था तो हम बोलते थे कि एच अल्टरनेटिव को एक्सेप्ट कर लो, और अगर हमारा रिलेशनशिप नहीं हुआ करता था तो हम बोलते थे कि एच नॉट को एक्सेप्ट कर लो, ठीक है। तो इन केस हम, इन शॉर्ट हम लोग उसके लिए हाइपोथेसिस निकाला करते थे, सही है ना। उस हाइपोथेसिस की बेसिस पर हम कहते थे कि भाई एच नॉट को एक्सेप्ट करना है या एच ए को एक्सेप्ट करना है। मैं सिर्फ इतना क्लियर कर दूं कि एच नॉट को हम जब एक्सेप्ट करते हैं जब हमारा रिलेशनशिप नहीं होता, हमारा रिलेशन नहीं होता, ठीक है। एच ए को जब करते हैं जब हमारा रिलेशन होता है, आपस में दो कोऑर्डिनेट्स में या आपस में एडवर्टाइजिंग और सेल्स में रिलेशन होता है, तो आप उसको एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। इसी तरह वहाँ पर क्योंकि लीनियर रिग्रेशन एनालिसिस था तो हम सिर्फ दो कोऑर्डिनेट्स को या फिर सिर्फ एक, एक एडवर्टाइजिंग को, सिर्फ एक कोऑर्डिनेट को हम सेल्स से रिलेशन वाइज चेक करते थे, ठीक है, सिर्फ एक को। Multiple regression analysis बोलता है कि भाई यहाँ पर सिर्फ एक नहीं बल्कि X one, X two, X three, X N तक जाने की लिमिट है। तो मतलब ये कहने का ये है कि लीनियर रिग्रेशन हमने सिर्फ एक्स का पढ़ा था सिंपल, कि भाई एक्स और वाई के आपस में क्या रिलेशन है। अब हम पढ़ सकते हैं कि X one, X two, X three, X four, जितना, जितने फैक्टर्स आ जाए जो सेल्स को इफेक्ट कर रहे हैं, जो सेल्स को चेंज कर रहे हैं, जो सेल्स पे, जो सेल्स को इंक्रीज या डिक्रीज कर रहे हैं, वो सब फैक्टर्स अगर सब मिल जाए तो वो सब फैक्टर्स हमारे कहलाते हैं मल्टीपल, मल्टीपल फैक्टर्स। और उसको कैलकुलेट करने के लिए कि भाई कितना इम्पैक्ट पड़ रहा है उसका सबका सेल्स पर, वो कैलकुलेट करने का मेथड है हमारा multiple regression analysis, ठीक है। जिस तरह हमने वहाँ पर इक्वेशन पढ़ी थी लीनियर इक्वेशन की, वो क्या थी, y equals to A plus B X. क्योंकि एक एक्स था तो हम सिर्फ एक ही एक्स लगा रहे थे, मतलब सिर्फ एक एडवर्टाइजिंग था।
यहाँ पर एडवर्टाइजिंग भी है, कस्टमर प्राइसेस भी है, इन्फ्लेशन भी है, ठीक है, मार्केट स्ट्रेटजीज भी है। तो ये सब स्ट्रेटजी, ये सब फैक्टर्स जो है वो आपकी सेल्स पे इम्पैक्ट कर रहे हैं। तो वहाँ पर हमने सिर्फ एडवर्टाइजिंग पढ़ा था, तो इसलिए हमारी सिंपल लीनियर इक्वेशन थी y equals to A plus B X. अब क्योंकि हम लोग मल्टीपल पढ़ रहे हैं तो हमारी इक्वेशन क्या होगी, y equals to A plus B one X one plus B two X two and it can be extended to B N और एक्स एन। ये देखो मैंने यहाँ लिखी है, बल्कि बी ए बी या y equals to A plus B one X one plus B two X two and extended to B N X N, कि it can be extended to B N X N. ठीक है, हमने यही सब पढ़ा था, यहाँ तक क्लियर है लीनियर रिग्रेशन। अब हमारी, हमने, हमें हमारे पास मल्टीपल, हमारा multiple regression की भी फॉर्म इक्वेशन आ गई, ये इक्वेशन थी। ठीक है, अब बात ये खड़ी होती है कि यार मुनीब, हमने लीनियर रिग्रेशन एनालिसिस में हमने तो वहाँ पर ये करा था कि हमने एक्स और वाई की वैल्यूज़ गिवन होती थी हमें, हम उसको कैलकुलेटर में पुट करते थे, कैलकुलेटर में पुट करने के बाद हम क्या करते थे, उसकी बस ए निकालते थे, बी निकालते थे, एक्स सॉरी are निकालते थे, आर स्क्वायर निकालते थे, एस एक्स वाई निकालते थे, एस वाई निकालते थे, एस एक्स निकालते थे। सही है, ये तो हम कैलकुलेटर से निकाल लिया करते थे। तो अब बात ये कि यहाँ भी ये कैलकुलेटर से निकालेंगे, तो मेरा जवाब है नहीं। जवाब इसलिए नहीं है कि यहाँ पर हमारे पास दो कोऑर्डिनेट्स थे, हम इसको कैलकुलेटर में पुट कर सकते थे। अब हमारे पास कोऑर्डिनेट जो है वो मल्टीपल है। मुझे ये बताओ कैलकुलेटर ऐसा कौन सा कैलकुलेटर जो तीन टेबल बनाता है? नहीं बनाता, कोई कैलकुलेटर तीन टेबल नहीं बना सकता। तो ये जो multiple regression analysis होता है ये हमारा हमेशा कैलकुलेटर से नहीं बल्कि एक सॉफ्टवेयर से सॉल्व होता है, और वो सॉफ्टवेयर सॉल्व करके देता है हमें। उसका टेबल कुछ इस तरह का होता है, उसका टेबल कुछ इस तरह का होता है। देखो यहाँ लिखा हुआ है कि एक फैक्टर है एडवर्टाइजिंग, एक फैक्टर है क्वालिटी कंट्रोल, जो कि दोनों मिलकर किस पे इम्पैक्ट कर रहे हैं, सेल्स पर। किस पे इफेक्ट कर रहे हैं, सेल्स पर। कि इन दोनों में अगर हल्का सा इंक्रीज डिक्रीज हो रहा है तो वो सेल्स इंक्रीज हो रही है या डिक्रीज हो रही है। तो ये हमारे पास इस तरह कुछ टेबल आता है, ठीक है। और इस तरह टेबल, अब सवाल ये उठता है कि यार जब ये हमें सॉफ्ट मतलब कैलकुलेटर से नहीं निकाल सकते और कैलकुलेटर में हम ये तीन टेबल नहीं पुट कर सकते X one X two and Y का, तो सवाल ये है कि हम सॉफ्टवेयर में कैसे अपलोड करेंगे? क्या पेपर में कंप्यूटर दिए जाएंगे, क्या पेपर में सॉफ्टवेयर दिया जाएगा? तो मेरा जवाब है नहीं। तो उसके लिए क्या होता है, उसके लिए ये होता है कि सवाल हमारा सॉल्व उसी तरीके से होता है जिस तरीके से हमने लीनियर रिग्रेशन में करा था, बस फ़र्क ये होता है कि उसमें आपको वैल्यूज़ ऑलरेडी बहुत सारी गिवन होती है, वैल्यूज़ आपको ऑलरेडी बहुत सारी गिवन होती है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल ये इक्वेशन थी, हमने ये पढ़ी थी इक्वेशन अभी थोड़ी देर पहले ही, y equals to A plus B one X one B two X two plus B four B N और एक्स एन, सही है, या बी के एक्स के जो भी वेरिएबल लगा दो यार एंड में, वो मसला नहीं है। तो ये इक्वेशन हमने पढ़ी थी, हमने इसी को फुल फुलफिल करनी है, ए, ए और बी की वैल्यू हमें निकालनी है, X one X two X three तो खैर हमें मौजूद नहीं मिलता। तो जिस तरह हमने वहाँ भी निकाला नहीं करते थे लीनियर रिग्रेशन में, तो हम ए बी की वैल्यू निकालते थे, तो यहाँ भी ए बी की वैल्यू ही निकालेंगे, बट ए बी की वैल्यू कैसे निकालें, ये सब कुछ तो गिवन नहीं है। तो भाई मज़े की बात यह है कि आपको ए बी और ये बी टू दोनों तीनों सब गिवन होंगे। तो भाई मसला ये है कि ये तो बताओ निकालना क्या है, जब सभी गिवन होगा तो निकालना क्या है। Good question, I like that. तो अब सवाल का जवाब ये है कि सवाल आपका ऐसे आएगा, सवाल आपका ऐसे आएगा, ठीक है। अब सवाल में आपको ये टेबल गिवन नहीं होगा, बल्कि सवाल में आपको ये सब कुछ गिवन होगा। ये सॉफ्टवेयर की वैल्यूज़ है, तो ये आपको बता रहा है कोफिशिएंट कांस्टेंट मतलब ए, ए की वैल्यू ये है, बी की वैल्यू, क्योंकि कोफिशिएंट के साथ ये कोफिशिएंट है ए बी, ये आपके वेरिएबल्स हैं C X one X two. C क्या है आपका, सी है आपका क्या है सी बताओ, सेल्स, सॉरी सेल्स बोल लो, कांस्टेंट, सी, सी आपका constant, X one X two जो अभी हमने इक्वेशन में देखा ये रहा, ये एक्स वन एक्स टू है, और ये एक्स वन एक्स टू किसके साथ मिले हुए, किस कोफिशिएंट के साथ मिले हुए, बी के साथ मिले हुए। कांस्टेंट वैल्यू हमेशा इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है तो इसलिए कांस्टेंट में आता है, इसलिए इसको सी लिखते हैं, सही है। तो कोफिशिएंट ए जो है वो सी के साथ होता है, तो इसलिए कोफिशिएंट मतलब ये, ये मतलब ये जो सेवेंटीन है ये ए की वैल्यू है। ये टेबल पढ़ना आना चाहिए आपको, ये टेबल जिसको पढ़ना आ गया उसने सब कुछ सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो ये सुन लो, तो ये कोफिशिएंट ए, ये ए की वैल्यू क्योंकि ये कांस्टेंट के साथ है। ये वाले कोफिशिएंट की जो सेकंड वाली वैल्यू ये कौन सी किसकी वैल्यू है, ये किसके साथ है, एक्स वन के साथ है, तो इसलिए किसकी वैल्यू हुई, बी वन की वैल्यू हुई। ये कोफिशिएंट जो है किसके साथ है, एक्स टू के साथ है, तो ये किसकी वैल्यू हुई, बी टू की वैल्यू हुई। तो ये पढ़ना सीख लो, ठीक है। स्टैंडर्ड एरर, टी स्टैटिस्टिक्स, ये स्टैंडर्ड एरर तो आपको ऐसे गिवन होता है हमेशा, टी स्टैटिस्टिक्स हो सकता है गिवन ना हो। टी स्टैटिस्टिक्स क्या है, जो हमने लीनियर रिग्रेशन में टी कैल पढ़ा था, ये वो है। तो हमें बताता था कि हमें एक्सेप्ट करना है या रिजेक्ट करना है, ठीक है। तो स्टैंडर्ड एरर अलग है, ठीक है। स्टैंडर्ड एरर आपको अलग से दिया हुआ होगा, ये सॉफ्टवेयर निकाल के देता है आपको। आर स्क्वायर्ड आपको निकाल के दिया हुआ होगा, एडजस्टेड are squared होगा कि आपको ना गिवन हो, ठीक है। एडजस्टेड आर स्क्वायर आपको हो सकता है कि नहीं गिवन हो। अब ये एडजस्टेड आर स्क्वायर क्या होता है, ठीक है यार। देखो पहले हमने हमने पढ़ा था आर स्क्वायर, आर पढ़ा था और आर स्क्वायर पढ़ा था, ठीक है। एडजस्टेड आर स्क्वायर को हम इस तरह लिखते हैं जिसके ऊपर डैश आ जाता है। इसका एडजस्टेड आर स्क्वायर का मतलब ये होता है कि हम लोगों ने इसमें एक चीज़ पढ़ी थी, रिलायबिलिटी और रिलायबिलिटी और फ्लेक्सिबिलिटी, जो कि हमारे इस चीज़ को चेंज करता है, ठीक है। ये ये होता है आर स्क्वायर, मैं दिखा देता हूँ कि वैलिडिटी, हाँ आर स्क्वायर होता है बताता है वैलिडिटी वैलिडिटी और आर स्क्वायर डैश जो एडजस्टेड आर स्क्वायर है बताता है रिलायबिलिटी। जो चीज़ आपको मेजर, जो चीज़ आपके मेजर को वैलिड तरीके से बताए, ठीक है। मिसाल के तौर पे कि मुनीब की हेल्थ के लिए बी एम आई मालूम करना, ये वैलिड रिजल्ट्स हैं। अगर मेरी हेल्थ के लिए कोई आपका बी एम आई मालूम कर रहा है, मेरा बी एम आई मालूम कर रहा है, तो वो बी एम आई निकलने का वो वैलिड रिजल्ट होगा। मैं उस पर ठप्पा लगा दूंगा कि ये भाई ये रिजल्ट सही है। अगर फॉर एग्जाम्पल मैं कहूँ कि मैंने कोई सॉफ्टवेयर में वैल्यूज पुट करी है, तो अगर सॉफ्टवेयर उसका आंसर दे रहा है तो मुझे हंड्रेड एंड टेन परसेंट कन्फर्म है कि भाई वो आंसर सही होगा। तुमने कोई कैलकुलेटर में प्लस करा तो हंड्रेड हंड्रेड टेन परसेंट तुम्हें कन्फर्म है कि तुम वो सही होगी। रिलायबिलिटी is something कि जो चीज़ आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट दे और आपकी रीडिंग्स की स्ट्रेंथ बताए, वो रिलायबल होता है। रिलायबिलिटी में आप क्या कहते हैं कि आपकी कंसिस्टेंट रिजल्ट देता है और आप बताते हो कि भाई हाँ यार क्या कहते हैं कि आपका एक कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है, अलग अलग हिसाब से रिजल्ट दे रहा है, ठीक है। फिर वो आपकी स्ट्रेंथ बताता है कि भाई आप सही हो या गलत हो, या आपको कहाँ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है या कहाँ नहीं इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। इसकी मिसाल उसने सर ने दी थी कि मुनीब की weighting machine, but weighting machine का मिसाल ये होती है कि भाई देखो वेटिंग मशीन है, वेटिंग मशीन कभी भी ख़राब हो सकती है, you can not rely on that. कभी कभार तो ऐसा होता है कि आप दो तीन वेटिंग मशीन पे खड़े हो जाओ, ठीक है, और आपको वो पॉइंट पॉइंट का फ़र्क नज़र आ जाता है, तो आप उस पर एक एक कॉन्स्टेंट रिजल्ट ले लेते हो कि यार मेरा वज़न इतना होगा, और अप्रॉक्सीमेट ले लेते हो, तो आप रिलायबल होते हो उस पर, आप उसके हिसाब से अपना काम करते हो। अब आपने अगर फॉर एग्जांपल वेटिंग मशीन से वेट निकाला तो आप उस पर रिलायबल हो और उस वेटिंग मशीन के थ्रू आप बी एम आई की मेरी रिजल्ट निकालोगे। अगर वेटिंग मशीन ना होती तो आप बी एम आई नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो वो आप रिलायबल हो उस वेटिंग मशीन पर जब भी आप एक वैलिडिटी रिजल्ट हासिल कर रहे हो, तो you are reliable for something. अब इसको एक मिसाल तो मैं I hope समझ में आ गया हो कि वेटिंग मशीन जो है वो आपके लिए एक रिलायबिलिटी का तरीका है कि आपको एक दूसरे सॉफ्टवेयर पर रिलाय करवा रही है कि यार मैं अगर रिलायबल करवा रही है कि मैं यार इस वेटिंग मशीन से रिजल्ट निकालूंगा तो मेरा बी एम आई का रिजल्ट आएगा, अगर मैं वेटिंग मशीन से रिजल्ट नहीं निकालूंगा तो मेरा बी एम आई का रिजल्ट आ ही नहीं सकता। इसका मतलब क्या है कि मैंने एक अप्रॉक्सीमेट रिजल्ट ले लिया, अब उस अप्रॉक्सीमेट रिजल्ट को मैं जब तक वेरीफाई नहीं करूँगा तो वैलिडिटी नहीं होगी। तो आर स्क्वायर डैश is something जो कि आपको अप्रॉक्सीमेट रिजल्ट दे रहा है, और आर स्क्वायर is something जो आपको वैलिड तरीके से बता रहा है कि भाई ये तो बस फाइनलाइज हो गया, ठप्पा लग गया इस पर, सही है। तो ये तरीका यहाँ पर हम यही कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर आर स्क्वायर और आर डैश स्क्वायर का फ़र्क ही यही है, सही है। ये तुम लोग पढ़ना आ गया कि भाई कैसे वैल्यू, अब इक्वेशन याद रखना वहाँ बनानी होगी, A plus B one X one plus B two X two, it can be extended to B N X N, ठीक है। तो उसको तो ये वैल्यू इक्वेशन बनानी होगी कि भाई ये वैल्यू तुमने क्या उठाई है, ए की वैल्यू क्या उठाई है, बी की वैल्यू क्या उठाई है, बी टू की वैल्यू क्या उठाई है। तो ये पढ़ना सीख लो कि इसके साथ एक्स वन होगा वो बी वन होगा, जिसका एक्स टू होगा बी टू होगा, जिसका सी होगा वो ए होगा, ठीक है। उसके साथ साथ हमें टी स्टैटिस्टिक्स की वैल्यू नहीं गिवन होगी। तो अब सवाल ये उठता है कि यार सवाल उठा ये वैल्यू निकालेगी कैसे, तो इसका सिंपल सिंपल फॉर्मूला ये है, सिंपल सिंपल फॉर्मूला ये है कि इस स्टैंडर्ड एरर को, इस वैल्यू को, इस वैल्यू को इससे डिवाइड कर देना, ये आंसर आ जाएगा, सही है। इस वैल्यू को ऐसे डिवाइड कर देना, मतलब कोफिशिएंट को डिवाइड कर देना स्टैंडर्ड एरर से, तो तुम्हारा टी स्टैटिस्टिक्स आ जाएगा। टी स्टैटिस्टिक्स नहीं गिवन तुम्हें तो कंफ्यूज मत होना कि यार ये मेरे पास वैल्यू गिवन नहीं है तो मैं क्या करूँ। भाई इस टेबल में कुछ वैल्यूज़ गायब करी जाएंगी और वही हमें निकालनी होगी। हमें इस सवाल में सॉल्व ही यही करना है कि इस सवाल में, इस टेबल में से कुछ वैल्यूज़ गायब होंगी और हमें वो निकालनी होंगी। मैं बता देता हूँ कौन सी वैल्यूज़ गायब हो सकती है। टी स्टैटिस्टिक्स की सारी वैल्यू गायब हो सकती है, एफ स्टैटिस्टिक्स की सारी वैल्यू गायब हो सकती है, एडजस्टेड आर स्क्वायर की वैल्यू गायब हो सकती है। ये तीन चीज़ें हमें हो सकता है निकालने को मिल जाए। इसके अलावा बाकी सारी चीज़ें जो है वो उसके फॉर्मूले गिवन नहीं है तो हम वो यहाँ निकाल नहीं सकते। बुक में भी उसके फॉर्मूले गिवन नहीं, अगर बुक में उसके फॉर्मूले गिवन होते तो मैं ज़रूर निकलवाता, ठीक है। तो ये हमारे पास सब कुछ इस तरह निकालना होगा, क्लियर।
टी स्टैटिस्टिक्स कैसे निकालेंगे? मैंने अभी बताया तुम लोगों को कि डिवाइड कर दो। मैं मिसाल एक कर देता हूँ तुम लोगों के लिए ताकि तुम लोगों को एक वो हो जाए seventeen point nine four sorry seventeen point nine four three seven divided by five point nine one nine four five point nine one nine four. ये देखो क्या वैल्यू आई, देख लो। Three point zero three and this is what three point zero three ठीक है? तो ये टी स्टैटिस्टिक्स इस तरह निकलेगा, यहाँ तक क्लियर थ्री सही है। उसके बाद एडजस्टेड are square और एफ़ स्टैटिस्टिक्स इन दोनों को निकालने के लिए फॉर्मूलेस है। तो फॉर्मूला लिख लो, वो फॉर्मूला के वैल्यूज निकाल लेना, बस सिंपल। ये देखो आर, ये आर स्क्वायर एडजस्टेड का, ये एडजस्टेड are square का फॉर्मूला, ठीक है? ये फॉर्मूला लिख लो अपने पास, वैल्यूज पर लगा देख लो, आ जाएगा। अब बता देता हूँ भाई ये होता है क्या क्या। आर स्क्वायर, आर स्क्वायर क्या है? आर स्क्वायर ये गिवन मेरे भाई, मेरे बहनों, मेरे भाइयों, ये सब ये रहा गिवन, ये गिवन होगा, बेफिक्र हो जाओ, ये गिवन होगा तभी तुम इसको निकाल सकते हो, तो टेंशन नहीं लो। सर ने बोला था ये सभी ये सॉफ्टवेयर की वैल्यूज निकली हुई है। मैंने क्या बताया कि हम लोग कैलकुलेटर में नहीं निकाल सकते X one X two Y को, ये वैल्यूज हमें गिवन होंगी तो हम निकाल सकेंगे ये वाली चीज़ें, बेफिक्र हो जाओ इस चीज़ के लिए। एडजस्टेड आर स्क्वायर जो है वो इस फॉर्मूले से निकलेगा, ये आपको निकालने को आएगा। इसको कैसे निकालना है, आर स्क्वायर गिवन है, एन क्या होता है भाई, एन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन होता है, यहाँ सब कुछ लिखा हुआ है, I hope book तुम लोग के पास हो। एन क्या होता है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, और ये ऑब्जर्वेशन लिखी हुई, कितनी ऑब्जर्वेशन है, टेन, तो टेन आ गया, ठीक है। और के क्या होता है, गुड क्वेश्चन, पूछा नहीं तुम लोगों ने फिर भी, के क्या होता है, तो के ये होता है कि नंबर ऑफ वेरिएबल्स या नंबर ऑफ वेरिएबल्स कह लो। वेरिएबल्स क्या है भाई, C X one X two, C क्या था, वाई था ना, तो सी मतलब कांस्टेंट है वो तो, तो इस वाई सी को वाई समझ लो, या फिर ये कह लो कि जितने ये वेरिएबल्स है ना, X one X two and Y, कितना होगा, एक दो तीन, तो ये के तीन आ गया। अगर मैं सिर्फ एक्स वाई लिखता तो ये दो हो जाता, अगर मैं X one X two X three Y, सही है, तो मैं ये फोर हो जाता। अगर मैं इसको X one X two X three X four और वाई लिखता तो ये फाइव हो जाता। तो के जो है वो आपके ये नंबर ऑफ वेरिएबल्स हैं कि जितने का टेबल आपको गिवन है, ठीक है। तो इसको ऑब्वियसली बात है, अब सॉफ्ट अब टेबल तो गिवन नहीं होगा पूरा, तो ये सॉफ्टवेयर गिवन होगा, तो इस सॉफ्टवेयर में इस तरह देखना कि ये तीन वैल्यूज दी हुई है ना अगर, तो बस ये तीन है। या इन शॉर्ट और आसान करना है तो एक्स वन एक्स टू और एक वाई तो होगा ही होगा, क्योंकि सेल्स को हमें इम्पैक्ट करना है, सेल्स रिलेशन करना है, तो एक्स वन एक्स टू दो हो गए और तीसरा वाई, तो ये के वाई आ गया, के थ्री आ गया। ये सब वैल्यूज़ को प्लॉट करोगे, एडजस्टेड आर स्क्वायर आ जाएगा। अब ये मैं निकाल कर दिखा रहा हूँ, ये तुम लोगों का काम है, ठीक है। उसके बाद एफ स्टैटिस्टिक्स, एफ स्टैटिस्टिक्स का फॉर्मूला भाई ये रहा, ये रहा, this one, this one, ये इसी का इंटरप्रिटेशन हुई हुई है, ठीक है। तो ये जिस तरह ज़्यादा एक्सप्लेन वेरिएशन अनएक्सप्लेन वेरिएशन, तो ये वही वाला सीन है कि अनएक्सप्लेन वन माइनस कर दो, बाकी वो वाला सीन है, देख लो वही चीज़ है इंटरप्रिटेशन के ऊपर। तो खैर ये फॉर्मूला है आर स्क्वायर तुम लोगों को पता है ऑलरेडी ये देखो सॉफ्टवेयर में दिया हुआ है, ये रहा आर स्क्वायर ये रहा, ठीक है। आर स्क्वायर वही वापस आ जाएगा एन माइनस के तुम लोगों को पता है के माइनस वन तुम लोगों को पता है वन तो ऑब्वियस बात है वन ही होता है एन पता है के पता है। Just put the values और रीचेक इट कि भाई एफ़ स्टैटिस्टिक्स तुम्हारा सेम आ रहा है या नहीं आ रहा। तो this is whole the multiple regression analysis इसके अलावा कुछ भी नहीं है, देखो नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, ठीक है? तो इसके अलावा कुछ भी नहीं है। इस तरह की सॉफ्टवेयर वैल्यूज आएंगी, मैंने जब भी बताया तुम लोगों को पूरा डिटेल में बताया कि इस चीज़ के बारे में कि भाई एक्स वाई की वैल्यूज़ हम लोग निकाल सकते हैं सिंपल ये रिग्रेशन से। बट अगर X one X two Y हो जो कि सेल्स को इम्पैक्ट कर रहे हैं मतलब वाई को इम्पैक्ट कर रहे हैं दो वेक्टर्स तो हम उस सिचुएशन में नहीं निकाल सकते, उसके लिए सॉफ्टवेयर ज़रूर होता है। उसके लिए सॉफ्टवेयर की वैल्यू तुम्हें गिवन होगी इस तरीके से। और क्या क्या निकालना होगा तुम लोगों को सब बता चुका हूँ। ठीक है, यहाँ तक क्लियर, सब क्लियर, ठीक है, कोई मसला हो तो बताना फिर।